छतरपुर से एक मामला सामने आया है जहां पुलिस पर टॉचर करने के आरोप लगे हैं नाबालिक यूपती के परिजनों का कहना है कि जब छेट छाड की शिकायत दर्ज करानी चाही तो पुलिस ने टालमर्टोली शुरू कर दी क्योंकि आरोपी बीजेपी की पूर्व पारशत का बेटा है वहीं पुलिस ने नाबालिक लड़की को ही टॉचर करना शुरू कर दिया जिस वह डिप्रेशन में आ गई और बीमार हो गई अब उसका अस्पताल में इलाज चल रहा है दरसल नाबालिक के परिवजनों का आरोप है कि उसे तीन महिने से बीजेपी की पूर्व पारशत का बेटा करन यादव परिशान कर रहा था दो दिन पहले जब वह कोचिंग जा रही थी तभी इस यूवक ने उसे रास्ते में रोका और उसके साथ छेड़ छाड़ की उसने घर पहुंचकर बताया कि करन नाम के यूवक ने उसके साथ जबरजस्ती छेड़ छाड़ करने की कोशिश की जिसके बाद नाबालिक के परिजन करन की रहकत की शिकायत करने उसके घर पहुंचे जिस पर करण के परिवार वालों ने नाबालिक के परीजनों के साथ मारपीट की और उनकी बाइक भी छीन कर अपने घर रख ली जब नाबालिक के परीजन इसकी शिकायत करने ठाने पहुंचे तो पुलिस ने मारपीट के मामले की शिकायत तो दर्ज की लेकिन नाबालिक के साथ छेड़ छार की शिकायदर्ज करवाने की कोशिश पर पुलिस ने टालम अटोली शुडू कर दी और परीजनों पर छेड़ छार की शिकायदर्ज ना कराने का दवाव बनाने लगे जिससे नावालिक बच्ची डिप्रेशन में आगी और उसकी तबियत बिगडने लगी जिसके बाद उसे एस्पताल में भरती कर आया गया पुलिस की इस हरकत की मोबाइल रिकॉर्डिंग भी सामने आई है वहीं एडिशनल एस्पी मारपीट के मामले में कारवाई की बात कर रहे हैं लेकिन जब उन से नावालिक के साथ छीरचाड की बात की गई और पुलिस के टॉचर से यूबती के बीमार होने की बात कही गई तो वे जाज की बात करने लगे आपने वेटी के बात कर दूपित है में बात कि बाके साथ लुचर से यह जा परवाई पागफ ऐसे श्राष पर हैं और देलिव भी स्टमें आपर आडब को LNCT Group, choose the best to be the best for admissions call 744-077-111 Rabindranath Tagore University the pioneers in skill development with focus on creating industry ready professionals join India's premier skill-based university Rabindranath Tagore University You are watching The Kalnews झाल